Hello guys, welcome to Forex Salary channel और मेरा नाम कुलवंत राणा है। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ इस बुक का रिव्यू करूंगा, ONE GOOD TRADE, जो कि एक बहुत अच्छी बुक है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूं, आप वहां से खरीद सकते हैं या फिर आप मेरी वेबसाइट पर भी जाएं तो वहां पर जाकर इसका लिंक देख सकते हैं। और क्या इस बुक से मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप सीख सकते हैं, वो इस बुक में मैं one by one seven points आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो में।
तो अगर आप इस बुक को खरीद सकते हैं तो अच्छी बुक्स है आपके कलेक्शन के लिए, अपने माइंडसेट के लिए। इसका लिंक मैं अपनी वेबसाइट पर डाल दूंगा जहां पर आप बुक सेक्शन में इसको खरीद सकते हैं। या फिर आप अगर खरीद नहीं सकते हैं या फिर आप नहीं खरीदना चाहते हैं, इस वीडियो में मैं आपको इस बुक की पूरी समरी दूंगा कि क्या लेसन्स हैं जो आप इस बुक से सीख सकते हैं। तो जस्ट मैं आपके साथ ओवरव्यू देना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें सिक्स चैप्टर आते हैं जो आप देख सकते हैं। तो ये बुक को मैंने पढ़ा है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी बुक है। मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा। मैं इसको एंड से लेता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ कि जो भी बुक आप पढ़ें, मैं मार्क करता हूँ जो भी बुक्स पढ़ता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं, ताकि आप अगर दोबारा उसको पढ़ें तो आपको बार बार उसमें टाइम वेस्ट ना करना पड़े पूरी बुक को पढ़ने के लिए। तो एक अच्छी टेक्निक है, जब भी आप बुक को पढ़ें मार्क कीजिए जो भी चीज़ें आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, ताकि आप दोबारा जब उस बुक्स को पढ़ें तो एक अच्छा आपके लिए एक रिवीजन हो जाए, ताकि आप इसको बार बार डिटेल में जाने की आपको जरूरत ना पड़े। तो आप देख सकते हैं मैंने पूरी बुक्स में मार्क किया हुआ है, बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं जो एक ट्रेडर्स के लिए हेल्पफुल रहते हैं। क्या अच्छे पॉइंट्स हैं, मैं पूरी समरी में आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं इस बुक्स के और कैसे आप इसको सीख सकते हैं। तो ओवरऑल सभी मार्क्स देख सकते हैं आप मेरी पूरी बुक्स में। आप यहाँ पर देखें, मैं बुक्स पढ़ता हूँ तो इस तरीके से मैं बुक को पढ़ता हूँ ताकि आप उससे मैक्सिमम आउटपुट ले सकें, या आपने नोट्स बनाए किसी अलग जगह पर आप नोट्स बना सकते हैं। और इसके जो नोट्स हैं ये मैंने इंस्टाग्राम पर भी शेयर किए थे कुछ पॉइंट्स, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा स्क्रीनशॉट में। तो ये एक अच्छी बुक है, मैं रिकमेंड करूंगा डेफिनेटली। अगर आप ट्रेडिंग माइंडसेट, कैसे जो प्रोफेशनल ट्रेडर हैं वो ट्रेड करते हैं और उनका क्या माइंडसेट रहता है, क्या एक्सपीरियंस है, तो सारा कुछ मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करूंगा इस बुक के बारे में, ONE GOOD TRADE. चलिए बताता हूँ आपको समरी में।
वेलकम गाइज, यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूंगा ONE GOOD TRADE the book summary, जो कि माइक बेलाफियोरे की बुक है। बहुत ही अच्छी बुक है जहां पर प्रॉप फर्म्स हैं। यहाँ पर ये स्टॉक ट्रेडिंग की फर्म है जो यूएस की एक फर्म है जो ट्रेडर्स को हायर करती है फर्म्स में लाइक एम्प्लॉय और जो भी आप कहें कमीशन बेस्ड पे उन्हें प्रॉफिट शेयर करते हैं।
ऑफिस में हायर करते हैं उनके साथ प्रॉफिट शेयर करते हैं, जो कि बहुत पुरानी फर्म है एस एम बी कैपिटल। और उसके बारे में ही ये बुक है कि कैसे कैसे उन्होंने ट्रेडर्स को हायर किया, क्या उनकी क्वालिटी होती है, क्या चीज़ें वो देखते हैं और कैसे वो प्रॉफिट शेयर करते हैं। बहुत ही अच्छी बुक है, एक लर्निंग लेसन है। तो यहाँ पर बुक्स को डिफरेंट चैप्टर्स में यहाँ पर डिवाइड किया हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं inside a prop trading firm, tools of success, getting technical, theoretical framework और ट्रेडर्स बेन। एक एक चैप्टर में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को यहाँ पर कवर किया हुआ है। मैं यहाँ से आपको ब्रीफ समरी दूंगा सभी चैप्टर की, पर जो मेन सेवन पॉइंट्स हैं जो आप यहाँ बुक से ले सकते हैं वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा। सबसे पहला जो इनसाइड ट्रेडिंग फर्म, इसके अंदर आपके तीन चैप्टर कवर होते हैं, guys are good, one good trade और गुड फिट। पहले चैप्टर में आपको बताया हुआ है कि जो भी ट्रेडर्स ये उनको हायर करते हैं, उनके निक नेम देते हैं, उनकी क्या पर्सनैलिटी होती है, कैसे उन्होंने हायर किया, इंटरव्यू लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट पर्सनैलिटी को हायर किया हुआ है, वहाँ पर डीपली उनको एक निक नेम दिया हुआ है ताकि एक फनी एटमॉस्फेयर वहाँ पर बने। One good trade is the best chapter of this book. अगर मैं समरी कहूँ, अगर किसी गुड ट्रेडर को अगर कुछ सीखना है तो one good trade is the best chapter जो आप यहाँ से सीख सकते हैं। और गुड फिट मतलब कि कौन है जो बेस्ट ट्रेडर जो उस फर्म के लिए क्वालिफाई करते हैं। तो जब इन्होंने हायर के लिए अपनी एडवर्टाइजमेंट दी थी, वहाँ पर मोर देन 500 एप्लीकेशन इनको रिसीव हुई थी, उनमें से कुछ को ही यहाँ पर इन्होंने सेलेक्ट किया था। Second chapter tools of success. तो यहाँ पर क्या टूल्स हैं जो यूज करते हैं, pyramid of success, why traders fail, live to play another day. तो पिरामिड ऑफ सक्सेस मतलब यहाँ पर ये है कि आप ये डिसाइड करते हैं कि हमें प्रॉफिट डे बाय डे कैसे अपने आप कैपिटल को बिल्डअप करना है, कितना हमारा ट्रेडिंग का लॉस है वो पहले से डिसाइड करना है। अगर मेरे प्लान के अकॉर्डिंग वहाँ पर वो मुझे मिलता है तो ठीक है, नहीं तो आप आउट हो जाते हैं, आप एक्सेप्ट करते हैं। वाई ट्रेडर्स फेल, क्योंकि वो अपने लॉस को अपने आप को गलत नहीं समझना चाहते, क्योंकि सभी बिजनेस में अगर आप गलत समझते हैं मतलब कि आप फेलियर हैं। पर यहाँ पर अगर आप गलत हैं, आप एक्सेप्ट कर लेते हैं, आप दोबारा से एंट्री कर सकते हैं ट्रेडिंग में। तो ट्रेडिंग में अपनी फेलियर, अपनी एंट्री, अपने ट्रेड को अगर आप गलत हैं एक्सेप्ट कर लीजिए और दोबारा से प्ले कीजिए। Live to play another day मतलब अपनी कैपिटल को यहाँ पर सेव करना है। अगर आपके पास कैपिटल होगी तभी आप नेक्स्ट डे तक यहाँ पर प्ले करेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी टूल्स हैं जो यहाँ पर बताए हुए हैं, जैसे कि आप विजुअलाइजेशन कर सकते हैं, अपने वीडियोस की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जर्नल कर सकते हैं, और सभी टूल्स को आप बार-बार रिप्ले करके अपने माइंडसेट में अपने ट्रेड सेटअप को उनसे सीख सकते हैं। हर एक ट्रेडिंग डे आपके लिए अलग होता है। अगर आपको एडजस्ट करना है अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में तो भी आप मार्केट के अकॉर्डिंग वहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। सभी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की हुई हैं। गेटिंग टेक्निकल, यहाँ पर stocks in play, reading the tape, maximising your profit with scoring. Stocks in play, तो यहाँ पर ये बुक जो है ये प्रॉप फर्म्स हैं मोस्टली यहाँ पर स्टॉक्स में ट्रेड करते थे। तो स्टॉक्स इन द प्ले कौन से ट्रेड्स आज ज़्यादा मोमेंटम है, वॉलेटिलिटी ज़्यादा है, जहाँ पर मार्केट मूव कर रही है वहाँ पर ये ट्रेड करते हैं। जो ट्रेड, जो स्टॉक बिल्कुल डेड है उसमें ट्रेड करने का कोई फ़ायदा नहीं है। रीडिंग द टेप मतलब कि उस टाइम पर जो टेप होती थी उसके बाद फिर आपके चार्ट्स ये सारी चीज़ें आई। तो रीडिंग द टेप किस तरीके से आप चार्ट्स को रीड करें, कहाँ पर सपोर्ट है, रेसिस्टेंस है, किस तरीके से आपके लेवल है, ब्रेक किया नहीं किया, तो हार्डवर्क पूरी तरीके से यहाँ पर ये करना होगा। Maximising your profit with scoring, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा कोर्स है जिन्होंने दिया हुआ है कि अगर यहाँ पर आप छोटी कैपिटल नहीं बना सकते तो आप बड़ी कैपिटल भी नहीं बना सकते। तो बड़े ट्रेडर्स ये सोचते हैं कि मेरे पास बड़ा अकाउंट हो तो ही मैं बड़ी कैपिटल बना पाऊंगा। अगर आप 500 बना सकते हैं तो फिर 5000 भी बना सकते हैं, फिर 50,000 भी बना सकते हैं। तो मंथली आपका यही टारगेट होना चाहिए, भले ही आपका छोटा अकाउंट हो, अगर सौ डॉलर का है तो आपका पहला टारगेट कि मैं टेन परसेंट उससे कैसे कमा सकता हूँ। अगर आप टेन परसेंट कमा लेंगे फिर आप उससे पाँच हज़ार का भी टेन परसेंट कमा सकते हैं, फिर आप पचास हज़ार का भी। तो आप अमाउंट पे ज़्यादा नहीं, अपने प्रोसेस पे यहाँ पर फोकस करें। तो यहाँ पर ट्रेडर एजुकेशन में आप डिफरेंट टेक्निक्स ये बताते हैं कि अपने माइंड को कैसे आप कूल रख सकते हैं। आप वॉक कीजिए, आप विजुअलाइजेशन कीजिए, आप अपने ट्रेड्स को देखिए, अपनी जर्नल को देखिए, सेटअप देखिए। तो बेस्ट टीचर आप अपने ट्रेड से ही सीख सकते हैं। आपकी इंटरनल जर्नी जो आप दूसरों से नहीं बल्कि अपने आप से ही रिफ्लेक्ट करती है। अडेप्ट टू द मार्केट, क्या मार्केट में जो चेंजेस चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर आपको अपनी स्ट्रेटजी में चेंज करना है आप थोड़े बहुत ट्विक कर सकते हैं। और अगर आपको सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है तो एक टेम्पलेट, हर एक फील्ड में एक टेम्पलेट रहता है, तो कुछ जो पैरामीटर्स हैं जो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने होंगे तभी आप यहाँ, यहाँ पर जो बेस्ट चीज़ें हैं, जो सेवन लेसन आप यहाँ पर सक्सेस के देख सकते हैं जो यहाँ पर बताए हुए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं कहूँगा कि जिस्ट ऑफ द बुक है जो आप यहाँ पर इससे सीख सकते हैं। हम मैं डिटेल में वन बाय वन आपको बताता हूँ कि सबसे पहली चीज़ क्या है, प्रॉपर प्रिपरेशन। मतलब कि जब भी आप ट्रेड करें तो यहाँ पर आप देखिए जो कोट्स इन्होंने बताया, on our desk we do not make a trade unless we know the average volume, daily range, important technical level, short interest and fresh news for our stock. Only armed with this information can we make one good trade. तो पहले जब भी आप ये ट्रेड करने जाएंगे पहले अपनी पूरा डाटा गैदर करेंगे, सब चीज़ें एनालिसिस करेंगे, ये नहीं कि जस्ट कंप्यूटर खोला, चार्ट खोला और ये बाय के लिए दिख रहा है चलिए बाय कर लेते हैं, सेल के लिए देखा सेल कर लेते हैं, तो वैसा बिल्कुल नहीं। प्रॉपर प्रिपरेशन ये करते हैं। Prepare mentally, visualize great trading day, perform your visualization exercise, prepare physically. आप अगर हेल्दी बॉडी नहीं रहेगी तो आपका माइंड भी हेल्दी नहीं रहेगा। Drink some water to hydrate yourself और review charts after the close, मतलब कि जब भी आप क्लोज करें क्या आपने गलतियां करी, सीखा। Proper preparation the main thing है जो भी किसी भी ट्रेडर को अगर आपको सक्सेसफुल बनना है। Second, hard work. Hard work हर एक फील्ड में आपके लिए नेसेसरी है। यहाँ पर ऐसा मत समझिए कि ट्रेडिंग में जैसा आपने माउस का बटन दबाया और एकदम से आप पैसे का पेड़ है वो एकदम से हिलेगा और सारे पैसे आपके पास आ जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। इस फील्ड में भी आपके पास हार्ड वर्क है। यहाँ पर आपके अगेंस्ट में बल्कि बहुत ही हाई क्वालिटी के ट्रेडर आपके अगेंस्ट में, उनकी जेब से आपको पैसा निकालना है, जो के लिए हार्ड वर्क चाहिए होगा। आप ये नहीं कि जस्ट मैं कहीं से भी एक स्कूल ड्रॉप आउट कहीं से भी आऊँ और एक दो आठ दिन कोई कोर्स किया या ट्रेडिंग यूट्यूब से सीखा और आप एकदम से आप उनकी जेब से पैसा निकाल सकते हैं, बिल्कुल सही नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले जब भी हार्ड वर्क करें कि आप देखें, एनालाइज करें, who is buying, who is selling, what levels are most important, is this stock strong और वीकर देन मार्केट। तो यहाँ पर स्टॉक से रिलेटेड है, आप भले ही किसी भी मार्केट में उस चीज़ की डिटेल एनालिसिस कीजिए। Is the stock trading in particular pattern, किसी पैटर्न में चल रहा है, are there any big prints, how is the specialist treating your orders, how quickly does the stock move when it is ready to find another price, how much volume is the price, where is the most of the volume being done. तो ये सब चीज़ें आप भले ही किसी भी मार्केट में उस मार्केट की आपको बिल्कुल बोन टू बोन सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, तभी आपका हार्डवर्क रहेगा, तभी आप वहाँ सक्सेसफुल हो सकते हैं। थर्ड यहाँ पर पेशेंस आती है। हर एक ट्रेडर के लिए पेशेंस यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आप पूरे दिन अगर आपको सेटअप नहीं मिलता आप ट्रेड नहीं करेंगे, आप अपने प्रोसेस प्लान को फॉलो करेंगे। तो यहाँ पर अगर जस्ट देखें ये quote, if you just watch your screen patiently all day, plays will emerge, good risk reward setup will appear, consistently profitable trades. Traders do not force trade, they embrace the important part of their job, just waiting for a setup to develop. वो बस वेट करते हैं। अब वेट कीजिए, वेट कीजिए, वेट कीजिए। जब जैसे कि आप कोई मैच देख रहे हैं, क्रिकेट का मैच, जब हर एक बॉल पे छक्का नहीं लग सकता तो वो वेट करते हैं कौन सी लूज बॉल आए। अगर यॉर्कर आई ओके डक, यॉर्कर आई डक, बाउंसर आई ओके कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल इन स्विंग आई छोड़ा, पर जैसी फुल टॉस आई छक्का। तो वही यहाँ पर आप वेट कीजिए, जैसे ही आपका सेटअप मिले तब आप करेंगे, नहीं तो आप wait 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 wait. Patience young fella, patience. Fourth fourth chapter है detail plan before every trade. Look, if you are developing trader and you do not develop a detail trading plan every trade, please do me a favour, go find all of your trading records, secure a fireplace and match. Take these trading records and light them on fire. A paper shredder would be just as effective. Your trading records are meaningless. Your trading results are only significant if you followed the fundamentals used by all CPT, consistently profitable traders. And a detailed plan for every trade is one of them. Now go and extinguish the fire, please. तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपके पास हर एक ट्रेड के लिए डिटेल प्लान होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो जस्ट आपकी भले ही कितनी बुक्स आपने पढ़ी हैं, कितने रिकॉर्ड्स हैं, कितने जर्नल हैं, सब में आग लगा दीजिए, उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो डिटेल प्लान, मुझे एंट्री कैसे लेनी है, क्या मेरा रिस्क मैनेजमेंट है, मुझे एग्जिट किस तरीके से करना है, कहाँ मेरा प्राइस है एग्जिट के लिए, कितना मैं इस मार्केट में देख सकता हूँ, कितना मुझे होल्ड करना है, सब चीज़ें आपकी डिटेल में होनी चाहिए। अगर वो नहीं होंगी तो कुछ फ़ायदा नहीं है, लॉन्ग टर्म में आप सक्सेसफुल नहीं बन सकते हैं। फिफ्थ स्टेप डिसिप्लिन गाइज। हर एक कोई भी फील्ड ले लीजिए, डिसिप्लिन नेसेसरी है। अगर यहाँ पर डिसिप्लिन नहीं रहेंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। The truth is that this trader can not become a great trader until he becomes a more disciplined person. आप डिटेल में इसको पढ़ सकते हैं। जो मेन इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ, I will end with this simple suggestion. One way to keep a better sense of discipline is through vigorous exercise. A healthy body leads to a healthier, dare I say, more disciplined mind. Other, another firm with whom SMB is friendly and respect, 33 Capital sponsor a triathlon team to get their traders in a better physical shape and they continue to perform well on the desk. This will done by them. कहने का मतलब क्या है कि आपकी माइंड बॉडी जब तक कनेक्टेड नहीं रहेंगे आप डिसिप्लिन भी नहीं रहेंगे। तो अगर आप एक फील्ड में डिसिप्लिन है वो डिसिप्लिन आप दूसरे फील्ड में ला सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर ट्रायथलॉन के लिए बता रहे हैं, एक्सरसाइज के लिए बता रहे हैं, अगर आप कहीं पर जिम स्टार्ट करते हैं तो अगर आप हैबिट बना लेते हैं तो फिर वो जो डिसिप्लिन आप बनता है वो आपकी दूसरी फील्ड में भी नज़र आना शुरू हो जाता है, फिर दूसरे से आप तीसरे, एक तरीके से कहें कि एक मोमेंटम बनना शुरू हो जाता है। तो वही चीज़ है, आप एक्सरसाइज करें या कुछ भी हो, कुछ भी एक चीज़ फाइंड आउट कीजिए, एक डिसिप्लिन लीजिए कि मैं इस चीज़ में ग्रेट हूँ, और वही डिसिप्लिन आपका फिर दूसरी चीज़ में भी रिफ्लेक्ट आपकी ट्रेडिंग में भी आना शुरू हो जाएगा, जो कि यहाँ पर ये एक्सरसाइज के थ्रू इसको बता रहे हैं। सेकेंड स्टेप अगर आप यहाँ पर देखें, execute your plan, hit your stock if it reach your exit point. You will never be successful trader if you are not disciplined. I do not know one successful trader who is not disciplined. Heed the advice of Jesse Livermore, जो कि बहुत पॉपुलर ट्रेडर हुए हैं ऑल टाइम में, 1920 उन्होंने सुसाइड किया था क्योंकि उन्होंने इतना अर्न किया और फिर बाद में लूज भी कर दिया। A loss never bothers me after I take it, I forget it overnight, but being wrong, not taking the loss, that is what does damage to the pocket book and soul. Do not let the market teach you lesson by taking your money. तो आप अगर रॉन्ग हैं एक्सेप्ट कर लीजिए, आउट हो जाइए, रादर देन कि मार्केट से आप फाइट करें। नंबर छः, फंडामेंटल कम्युनिकेशन, क्योंकि वहाँ पर वो प्रॉप फॉर्म में काम कर रहे हैं तो एक दूसरे से उनका कम्युनिकेशन होना चाहिए। अगर आपकी ट्रेडर कम्युनिटी है, आप एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, टॉक कर सकते हैं, आप चैट कर सकते हैं, तो ये इससे अच्छा ये होता है कि आप एक दो आइज़ कुछ देख रही हैं, चार आइज़ अगर उनको मिला कर देखें तो आप और अच्छी चीज़ तरीके से उसको देख सकते हैं। सेकेंड सेवन्थ आता है रिप्लेइंग द इंपॉर्टेंट ट्रेड्स। तो अपने जो भी सेटअप है उनको क्या सीखा, एंड ऑफ द डे अगर आप जर्नल करें या रिकॉर्डिंग करें या किसी भी तरीके से आप अपने ट्रेड को रिव्यू करें तो आपके लिए एक हेल्पफुल रहेगा। Find the trading place that make sense to you and make more of them with more size. अगर आप दस रुपये कमा सकते हैं दस टाइम में, तो फिर आप उससे सौ और हज़ार और दस हज़ार भी कमा सकते हैं। J my review and old school self improvement technique, replay important trades in your my head. आप बार बार अपने ट्रेड्स को जो आप सक्सेसफुल हुए हैं उनको बार बार रिपीट कीजिए। When the market slow, this is the time to think through your important trades. Do this multiple times during the trading day. Ask yourself these questions. इसके अलावा print out your trade. Were you disciplined? Did you execute on your stop? Did you do worse in a stock than you thought? Are you trading some stock better than others? Are there some stock that you just don't trade well? Go into the habit of evaluating your more important trades during the day. तो आपको पूरे दिन ट्रेडिंग करने की ज़रूरत नहीं है, पर अपने ट्रेड को इवैल्यूएट, उनको रिव्यू करने की बहुत इंपॉर्टेंट ज़रूरत है। अगर वो नहीं आप करेंगे तो फिर आप लॉन्ग टर्म के लिए आप सीख ही नहीं रहे हैं। मैं अपने को, अ, वीडियो में भी बताया हुआ है, अगर जर्नल वाले वीडियो में, अगर आप अपने ट्रेडर से अपने जर्नल नहीं कर रहे हैं तो आप अपने एक्सपीरियंस को सीधा कूड़े के डब्बे में डाल रहे हैं। तो गाइज ये सेवन चीज़ें हैं जो इस बुक्स की इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं। अगर आपको कुछ सीखना है, अगर आप ये सेवन चीज़ें इस बुक से सीख सकते हैं तो बहुत ही जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए आगे बढ़ने के लिए, एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के लिए मदद करेंगी। बहुत ही बेसिक लगती हैं, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो अगर आपको ट्रेडर बनना है तो आप आगे किस तरीके से बढ़ सकते हैं। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो से कुछ हेल्प मिली, अगर आप इस बुक से कुछ सीख रहे हैं जो मैंने यहाँ पर समरी बनाई, अगर आपको इससे कुछ वन परसेंट भी हेल्प मिली है तो please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि मुझे भी इससे हेल्प मिले आपके लिए इस तरीके से प्रेजेंटेशन और वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ। और इस बुक के और भी कुछ कोर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो मैं आपके लिए यहाँ पर स्लाइड्स में प्ले कर रहा हूँ, आप उनको देख सकते हैं, पॉज करके डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो आपके लिए हेल्पफुल होंगे।